उत्पत्ति अध्याय दो यो आकाश और पृत्वी और उनकी सारी सेना का बनाना समाप्त हो गया, और परमिश्वर ने अपना काम जिसे वह करता था सात्वे दिन समाप्त किया, और उसने अपने किये हुए सारे काम से सात्वे दिन विश्राम किया, और परमिश्वर ने सात्वेदिन को आशिष्टी और पवित्र ठेराया, क्योंकि उसमें उसने अपनी सुष्टी की रचना के सारे काम से विश्राम लिया। आकाश और पुथ्वी की उत्पत्ती का वुरुत्तांत यह है कि जब वे उत्पन्न हुए अर्थात जिस दिन यहोवा परमिश्वर ने पुथ्वी और आकाश को बनाया, तब मैदान का कोई पवधा भूमी पर न था, और न मैदान का कोई छोटा सा पेड उगा था, क्योंकि यहोवा परमिश्वर ने पुथ्वी पर जल नहीं बरसाया था, और भूमी पर खेती करने के लिए मनुष्ट भी नहीं था, तो भी कुहरा पुथ्वी से उठता था, जिससे सारी भूमी सिंच जाती थी, और यहोवा परमिश्वर ने आदम को भूमी की मिट्टी से रचा, और उसके नतनों में जीवन का श्वास फूग दिया और आदम जीवता प्रानी बन गया और यहोवा परमेश्वर ने पुर्व की ओर अदम देश में एक वातिका लगाई और वहाँ आदम को जिससे उसने रचा था रख दिया और यहोवा परमेश्वर ने भुमी से सब भाती भाती के वुक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं उगाए और वातिका के बीच में जीवन के वुक्ष को और भले या बुरे के ग्यान के वुक्ष को भी लगाया और उस वातिका को सीचने के लिए एक महानदी आदन से निकली और वहां से आगे बहे कर चार धरा में हो गए पहली धरा का नाम पिशोन है यहाँ वही है जो हवीला नाम के सारे देश को जहां सोना मिलता है घेरे हुए है उस देश का सोना चोखा होता है वहां मोती और सुल पत्थर भी मिलते हैं और दूसरी नदी का नाम गिहोन है यहाँ वही है जो कूश के सारे देश को गहरे हुई है और तीसरी नदी का नाम हिद्दे केल है यहाँ वही है जो अशुर के पुरो की ओर बहती है और चवती नदी का नाम फरात है जब यहवा परमिश्वर ने आदम को लेकर अधन की वाटिका में रख दिया कि वहां उसमें काम करे और उसकी रक्षा करे तब यहवा परमिश्वर ने आदम को यहाज आग्या दी कि तू वाटिका के सब रुक्ष्यों का फल बिना ख़टके खा सकता है पर भले या बुरे के ग्यान का जो रुक्ष है उसका फल तू कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाए, उसी दिन अवश्य मर जाएगा. फिर यहवा परमिश्वर ने कहा आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक ऐसा सहायक बनाऊंगा, जो उससे मेल खाए, और यहवा परमिश्वर भुमिने से सब जाती के बनेल पशुव और आकाश के सब भाती-भाती के पक्षियों को रच कर आदम के पास ल नाम रखता है, और जिस-चिस जीवित प्रानी का जो जो नाम आदम ने रखा, वही उसका नाम हो गया, सो आदम ने सब जाती के घरेलू पशुव और आकाश के पक्षियों और सब जाती के बनेल पशुव के नाम रखे, परन्तु आदम के लिए कोई ऐसा सहायक न मिला, ज जो उससे मेल खा सके, तब यहवा परमिश्वर ने आदम को बारी नींद में डाल दिया, और जब वह सो गया तब उसने उसकी एक पसुली निकाल कर उसकी संती मास भर दिया, और यहवा परमिश्वर ने उस पसुली को जो उसने आदम में से निकाली थी, स्त्री बना दिया और उसको आदम के पास ले आया और आदम ने कहा अब यहां मेरी हड्डियों में की हड्डी और मेरे मास में का मास है सो इसका नाम नारी होगा क्योंकि यहां नर्मे से निकाली गई है इस कारण पुरुष अपने माता-पिता को छोड़ कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और व और उसकी पत्नी दोनों नंगे थे पर लजाते न थे